कि CH3 O CH2 CH3 का IPC नेम लिखेंगे देखिए इसको इदि मैं यहाँ पर ओपन करना चाहूंगा ति यह आपके ऐसे ओपन हो जाएगा यह कार्बन इससे तीन हैडोजन जुड़े हुए हैं यहाँ पर O single bond single bond और यहाँ आपका c जुड़ा इसके साथ दो हैडोजन और यहाँ यहाँ यह है आपका carbon और इसके साथ आपकी तिन हैडोल्जन जुड़ी है देखिए carbon की कितने Valence ही होती यह नि कारबन कितने बॉन बनाता है 1 2 3 4 1 2 3 two bonds बनाता है one two अब देखिए यह आपका क्या है यहां से oxygen को देखे बताइए यह आपका दोस्तों इथर है देखे इथर और एस्टर में कन्फ्यूज मात हो यह एस्टर क्या होता है कार्बो ऑग्सलिक एसेड का डेरिवेटिव होता है तो यहां पे हम क्या करेंगे एक देखे सिंपल सा प्रोसेस करेंगे इसका आई पीशी नेम लिखने के लिए यह वाला यहां से बॉंड ब्रेक कर देगे इसंपे धिहान क्या रखना है यहांपे कितने कार्बन आए है वन टू यहां पे कितना वन कार्बन तो यह आपका जो अख्सिजन है यह जिस साइड आपके नंब औ context कम है उस साइड रहे गए यानि आप ऐसे समझे कि यह आपका जिसमें number of carbon कम है यह तो बनेगा alcoxy और जिसमें number of carbon ज्यादा है वो आपका बनेगा alcan तो यहाँ पे alcoxy को हम किसके रूप में यूज करते हैं दोस्तों alcoxy को हम यूज करते हैं आपका prefix के रूप में चीक है तो ऐसे भी समझ सकते हैं कि यहाँ पे man कौन हुआ alcan prefix देखिए जो आपका parent chain होता उससे पहले लिखा जाता है और parent chain का नाम हम सबसे last में लिखे हैं तो यहाँ पे इसका parent कौन हुआ यह आपका parent हुआ इसका substitute कौन हुआ यह substitute का नाम लिखते हैं यहाँ पे L का मतलब क्या है L का मतलब number of carbon यहाँ पी कितना एक carbon एक carbon को क्या कहते है math इसके पीछे हम क्या जोड़ देंगे अब को x y math oxy यहाँ पे number of carbon कितने है यहाँ लिख देता हूँ देखिए इसका फिसे name math oxy number of carbon कितने है दो carbon दो को क्या कहते है एथ यहाँ इसकी L की जगे क्या जाएगा दोस्ताँ आपका इथ इसके साथ क्या जोड़ना है carbon कार्बन की बीच देखो single bond है तो e and e और यह दे double bond होता है तो e and e triple bond होता है तो y and e इसका नाम बन गया methoxy ethane ओके तो मैं उमीद करा हूँ कि आप इस वीडियो को देखने के बाद अन्य इथर के नाम भी आसानी से लिख पाएंगे और जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आपके मन में कोई कुशन है डाउट है तो आप हमसे पूछ सकते हैं वैसे मैं जो अपना किलियर करते जाएंगे और बहुत सारी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल की प्ले लिस्ट पर विजिट करें थैंक यू